आज के वीडियो में इस प्रोसेस को किस तरीके से कम्प्लीट करना है वही मैं आपको बताऊंगा अगर आप अपने मोबाइल टो लापटॉप में मुवीज को ट्रांस्पर करना चाहते हैं तो यहाँ पर इस मैथड़ को आप अप्लाई कर सकते हैं और इसके लिए आपको बिस यहाँ पर ज़रूत पड़ेगी एक USB केबल किये यहाँ पर मोबाइल में छोटे स्क्रीन में कोई भी मुवीज को देखना पसंद नहीं करता है जो है बागीत्री इस बागीत्री को मैं अपने मोबाइल में ज़्यादा देखना पसंद नहीं करूँगा विकाज छोटा सा स्क्रीन है मोबाइल में इसको मैं अपने लैपटॉप में ट्रांस्पर करके लैपटॉप में बड़े स्क्रीन पर देखना चाहता हूँ तो इसके लिए पहले मुझे mobile to laptop में इस movie को transfer करना पड़ेगा और transfer करने के लिए यहाँ पे मुझे जरुवत होगी एक USB cable की है यह वह USB cable है जिसका use करके आप अपने mobile को charge करता है तो simply आपको यहाँ पे इस port को अपने laptop की USB port से connect करना है और इसके बाद इस charging port को अपने mobile से connect करना है जैसे आप इस charging port को अपने mobile से connect करेंगे आपके mobile में notification बार पे एक notification जाएगा और यहाँ पे आपको simply transfer file पे क्लिक करना है make sure कि यह notification आपको आना चाहिए और यहाँ पे transfer file पे आपका click करना ज़रूरी है otherwise mobile laptop से connect नहीं होगा जैसे आप इस पे click करेंगे दिन इसके बाद आपके mobile का folder आपको यहाँ पे दिख जाएगा और यह है mobile की storage उसके बाद आपको यहाँ पे download वाले folder में चले जाना है जहाँ पे आपने mobile में movie को download किया था download का folder रहता है उसमें जाना है और यहाँ से movie आपको दिख जाएगी download वाले folder में और फिर आपको यहाँ से movie को copy करना है और copy करके आपको अपने desktop में कोई भी folder में जाना है और वहाँ पे simply paste कर देना है paste करने के लिए mouse पे right click करना है और paste button पे click करना है otherwise आप यहाँ पे directly control V भी कर सकते हैं यहाँ पेश करेंगे फिर आई जो movie है यह mobile to laptop में ट्रांसपर आइमेंटेश शेर होना स्टार्ट हो जाएगा you can see that that's it तो उसके बाद आप easily अपने laptop में इस movie को बड़ी स्क्रीन में enjoy कर सकते हैं तो इसी तरीके से आपको यहाँ पे जिस तरीके से में इस movie को ट्रांसपर किया उसी तरीके से आप यहाँ पे files and photos को भी easily same just like this आप इस तरीके से यह ट्रांसपर कर सकते हैं mobile to laptop में that's it तो इस तरीके से आप movies को share कर सकते हैं mobile to laptop में this will help you in 2020 and in future as well thanks for watching कर सकते हैं कर सकते हैं